हेलो गाइज आपका मेड़ी चैनल में स्वागत है तो दोस्तो रियलमी के नए TWS एयरफोन रियलमी बर्सेल टू नियो आज ओफिसियली लॉंच हो चुके है पाकिस्तान में और दोस्तो ये एयरफोन इंडिया में भी रियलमी जल्द ही लॉंच करने वाला है इस वीडियो के नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर देना चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं रियलमी बर्सेल टू नियो के स्पेसिफिकेशन और फीचर को जानकर रियलमी बर्सेल टू के कंपेर में यहां पर हमें फूली नियो स्टैल डिजाइन वाली डिजाइन मिलती है जिसमें 10 mm के ड्राइवर्स दिये गए है यह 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 फोन में हमें एक्टिम नॉइस केंसलेशन का भी सपोर्ट मिल जाता है अपटू 25 dB की noise cancellation यहां पर मिल जाती है जो की यह काफी अची बात है क्योंकि पीछले साल इसी प्राइज रंज में हमें EMC का ही सपोर्ट मिलता था लेकिन इस साल हमें EMC का भी सपोर्ट मिलने लगा है जो की यह यह काफी अची बात है इन earphones में dual mic noise cancellation का भी support मिल जाता है जिसकी वज़से call करते समय आपको कोई भी disturbance नहीं होगा यानि कि बाहर की आवाज आपको सुनाई नहीं देगी call करते समय जिसकी वज़से आप अच्छी तरीके से बात कर पाएंगे call पे इन earphones की battery की बात करें तो realme ये claim करता है कि single charge पे इन earphones में हमें मिल जाएगा 5 गंडे का battery backup और दोस्तो केस के साथ यहाँ पर total 28 hours का battery backup मिल जाएगा जो कि ये काफी अची बात है क्योंकि ये earphones एक budget category के earphones है इसलिए अगर आप active noise cancellation को use करते हो तो आपको total मिल जाएगा 20 गंडे का battery backup इन earphones में fast charge का भी support मिल जाता है और दोस्तो realme ये claim करता है कि इन earphones को 10 minutes चार्ज करने पर यहाँ पर total 3 hours का battery backup मिल जाएगा यानि कि 3 गंडे का battery backup मिल जाने वाला है इन earphones को 10 minutes चार्ज करने पर और दोस्तो ये इसका काफी अच्छा feature है क्योंकि traveling करते समय आप इसे fast charge भी कर पाएगे इन earphones में Bluetooth 5.2 की connectivity भी मिलने वाली है जिसकी वज़े से connectivity के मामले में आपको कोई भी problem नहीं होगा इन earphones में IPX5 की rating भी मिल जाएगी जिसकी वज़े से आप इन earphones को work up करते समय भी पहन पाएगे इन earphones में gaming की बात करें तो यहाँ पर 88ms की super low latency मिल जाती है जिसकी वज़े से gaming करते समय आपको lag काफी कम दिखने को मिलेगा इसकी low latency काफी ही कम है इसके price range के हिसाब से क्योंकि usually इस price range में हमें 100 या 110ms की low latency मिलती है इसलिए लेकिन यहाँ पर realme ने दी है 88ms की low latency जो की एक काफी ही अची बात है इन earphones के बारे में इन earphones में हमें realme का खूद का R2 chipset भी मिल जाएगा जिसकी वज़े से noise cancellation and sound quality इन earphones की काफी अची होने वाली है इन earphones में काफी सारे touch controls भी मिल जाएंगे और दोस्तों यह earphones आज पाकिस्तान में launch हो चुके है दो color variants के साल black and white color के साथ launch हो चुके है यह earphones आज पाकिस्तान में इन earphones की price की बात करें तो पाकिस्तान में यह earphones around 3000 रुपीज की price पर launch हुए है यह मैं आपको Indian price बता रहा हूँ पाकिस्तान की price को convert करते हुए और दोस्तों यह earphones इस price पर इंडिया में launch होते है तो यह earphones काफी अच्छे earphones केह लाएंगे इन earphones की इंडिया launch date की बात करें तो इंडिया में यह earphones इस महीने के end से पहले launch हो जाएंगे ऐसे leaks से जानकारी मिली है और दोस्तों rumor से ऐसी भी जानकारी मिली है कि यह earphones कल ही launch हो सकते हैं इंडिया में realme c series के launch event के साथ लेकिन यह launch date अभी पका नहीं है यह confirm में नहीं किया सकता लेकिन leaks की माने तो यह earphones इसी महीने के end से पहले launch हो जाएंगे इंडिया में क्या आप लोग रीयल्मी बर्सेल 2 नियो के इंडिया launch के लिए एक साइकेड हो तो आप वो मुझे comment section में जरूर बता सकते हैं और दोस्तों यह था मेरा वीडियो रीयल्मी बर्सेल 2 नियो क अगर आपको अचली मेरा वीडियो लगा हो तो वीडियो को जरूर्ल लाइक करना भी पर नहीं और रूल जर्व को सब्सक्राइब करना इस घ्र की आपके लिए एसा ही वीडियो इसंप रहे रहता हूँ तो दोस्तों मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक के ली कि मिन्या